हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने। और आज, आज हम लोग करने जाने वाले हैं क्या? आज हम लोग करने जाने वाले हैं अपने जीके का एक बार फिर से पोस्टमार्टम। और आज मैं बन के आया हूँ आपके सामने क्या, पायलट। ठीक है, कोई और स्टूडियो मिल नहीं रहा था, जो मिल गया उसमें घुस गया। ठीक है, चलिए खैर आप लोगों को, आप लोगों का सबका स्वागत करता हूँ मैं CUET Adda247 पर, जो कि आप लोगों के लेकर आता है बहुत सारे न्यूज़, बहुत सारे करंट अफेयर्स, बहुत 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 सारा जीके, बहुत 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 सारा प्यार जो कि आपके जीतू भैया आपके लिए लेकर आते हैं और, और आप सबकी हेल्प करता है आपके CUET के एग्ज़ाम को क्लियर करवाने में, प्लस आपके मार्क्स को रेज करवाने में। तो क्या आप सब लोग रेडी है आज फिर से एक बार जीके का पोस्टमार्टम करने के लिए? और अगर रेडी है तो मुझे दिखाइए फटाफट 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 से अपने अंगूठे और कहिए हाँ सर एकदम हंड्रेड परसेंट रेडी है। अपन करते हैं स्टार्ट। चलिए खैर, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आज का टॉपिक क्या है? तो आज का टॉपिक हम लोगों ने United Nations and its organisation कर लिया, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पूरा कर लिया। उसके बाद हम लोगों ने देखा किसके बारे में, हम लोगों ने देखा फेस्टिवल्स इंडिया के बारे में। अब जो मुझे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लगी वो थी पॉलिटिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया, कि हमारे इंडिया के बारे में कुछ भी क्वेश्चन आए हमें आना चाहिए। ठीक है, तो आज की वीडियो पूरी की पूरी रहने वाली है पॉलिटिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया के, इंडिया के ऊपर। तो ध्यान देना बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से पढ़ना, क्योंकि ये वाली वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपके एग्जाम में, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, है ना। और CUET के एग्जाम में तो करेगी ही करेगी। ठीक है, आइए देखते हैं क्या है हमारे पास। एक बार फिर से आपका CUET Adda247 पर बहुत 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 स्वागत है। आइए देखते हैं क्या है आ, हमारे कंट्री के बारे में। और हमारे कंट्री का नाम आप सबको पता ही होगा, है ना, इंडिया, that is Bharat. ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है अबाउट our country, ये क्या बोल रहा है इंडिया का एरिया कितना बड़ा है, इंडिया कितना बड़ा है। तो ये बोल रहा है कि इंडिया बत्तीस बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर जो है इंडिया का एरिया है, मतलब thirty two lakhs eighty seven thousand two sixty three square kilometre ये इंडिया का एरिया। इंडिया की अगर लैंड फ्रंटियर की बात करें, मतलब लैंड बाउंड्री की बात करें, लैंड बाउंड्री मतलब लैंड फ्रंटियर, ये देखो, ये अगर ये इंडिया है तो इसकी अगर लैंड बाउंड्री की अगर हम लोग बात करें, ये लैंड बाउंड्री है इंडिया की। अरे हाँ कि ना, बोलते क्यों नहीं भैया? ठीक है, अगर इस लैंड बाउंड्री की बात करें तो हमारी लैंड बाउंड्री कितनी लंबी है, ये देखो कितनी लंबी लैंड बाउंड्री दिख रही है क्या, यहाँ तक, ये यहाँ तक हमारी है क्या लैंड बाउंड्री। और हमारी लैंड बाउंड्री कितनी है, लैंड फ्रंटियर कितना है हमारा, तो पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर्स का है, फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड किलोमीटर्स का हमारा लैंड फ्रंटियर है। और अगर हम लोग कोस्टल लेंथ की बात करें इंडिया के कोस्टल लेंथ की, तो कोस्टल लेंथ कितना है, कोस्टल लेंथ मतलब ये देखो ये पूरा कोस्ट जो सी से लगा हुआ है, अरे हाँ कि ना। तो अगर हम लोग अपने कोस्टल लेंथ की बात करें तो हमारी कोस्टल लेंथ कितनी लंबी है, देखो कोस्टल लेंथ कितनी लंबी है हमारी। तो कोस्टल लेंथ के बारे में बता रहा है कि इंडिया कोस्टल लेंथ, तो दो तरीके की कोस्टल लेंथ है, एक जो मेन लैंड इंडिया की, मेन लैंड इंडिया मतलब सिर्फ इस इसकी, तो ये कितनी है? तो ये है 6100 किलोमीटर, मतलब 6100 kilometre is the coastal length of our mainland. And if you include islands, अब आइलैंड्स में कौन आता है? आइलैंड्स में अपने पास लक्षद्वीप है और अपने पास है क्या, अंडमान निकोबार। अगर उन दोनों दोनों के दोनों को अगर हम इंक्लूड करते हैं तो हमारी कोस्टल लेंथ बन जाएगी 7516.6 किलोमीटर। समझ में आया कि नहीं आया? इसका मतलब इंडिया की हम लोगों ने क्या देख लिया, इंडिया का एरिया देख लिया हम लोगों ने कैसा है, कैसा है और कितना है। इंडिया की लैंड बाउंड्री देखी 15,200 किलोमीटर से। इंडिया का कोस्टल लेंथ मेनलैंड का देख लिया 6100 किलोमीटर से, और इंडिया का मेनलैंड प्लस आइलैंड दोनों मिलाकर 7516.6 किलोमीटर से। आइए फटाफट फटाफट से आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक समझ में आया तो मुझे अंगूठा दिखाइए, क्योंकि ये वाली वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है आप लोगों के लिए। आइए देखते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्या है। नेक्स्ट देखिए क्या बता रहा है। नेक्स्ट बता रहा है कि एक्स ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन कितना है हमारा। ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन मतलब ये यहाँ से लेकर ये यहाँ तक ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन कितना है इंडिया का, है ना। ये वेस्ट पॉइंट है इंडिया का, ये क्या है ईस्ट पॉइंट है इंडिया का। तो ये बताइए कि कितना एक्सटेंडेड है इंडिया। तो ये क्या बोल रहा है कि अगर हम लोग देखें ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन इंडिया का तो 2933 किलोमीटर्स का हमारा ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन है। और अगर साउथ नॉर्थ या नॉर्थ साउथ एक्सटेंशन देखें, मतलब कहाँ से कहाँ तक, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर हम लोग देखें इंडिया का नॉर्थ साउथ एक्सटेंशन तो वो कितना है 3214 किलोमीटर्स का है। ठीक है, आगे क्या हो रहा है, लॉन्गिट्यूड का बात करें तो लॉन्गिट्यूड का तो बोल रहा है कि लॉन्गिट्यूड की अगर बात करें हम लोग तो 68 डिग्री 7 मिनट्स ईस्ट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट्स ईस्ट तक हमारा क्या है, लॉन्गिट्यूड है। ठीक है, तो लॉन्गिट्यूड कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक का। ठीक है, और कितना कितना है, कितना कितना है बता रहा है ये 68, अरे अरे 68,000, 68,000, सॉरी 68 डिग्री 7 मिनट्स ईस्ट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट्स ईस्ट तक। और अगर लैटिट्यूड की बात करें, लैटिट्यूड की, तो इंडिया का लैटिट्यूड कितना है, तो 8 degree 4 minutes north to 37 degrees 6 minutes north, ये इसका मेनलैंड का एरिया। और अगर हम लोग बात करें किसका, मेनलैंड और आइलैंड का, तो 6 degrees 4 minutes north to 37 degrees 6 minutes north जो है ये हमारा लैटिट्यूड है। ठीक है, तो ये लैटिट्यूड है हमारा और ये लॉन्गिट्यूड है। देखो अब आ, मैं थोड़ा सा तुम्हें करके बताता हूँ। अगर लैटिट्यूड की बात करें 8 डिग्रीज 4 मिनट्स नॉर्थ, तो यहाँ पे होगा, है ना, 8 डिग्रीज 4 मिनट्स नॉर्थ। ठीक है, यहाँ से लेकर ऊपर तक, ऊपर तक क्या जाते हैं हम लोग, ऊपर तक हम लोग जाते हैं 37 डिग्रीज 37 डिग्रीज 6 मिनट्स नॉर्थ, ठीक है। अब यहाँ पे भी नॉर्थ आ रहा है, यहाँ पे भी नॉर्थ आ रहा है, सर ऐसा क्यों? देखो इधर ऐसा, इंडिया कहाँ पर है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है या सदर्न हेमिस्फीयर में? तो इंडिया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ऊपर की तरफ है, है ना, इसी वजह से नॉर्थ ही आएगा, साउथ नहीं आएगा। अरे आ रहा है कि नहीं आ रहा समझ में? और नॉर्थ में इधर से लेकर इधर तक है, है ना, तो 8 डिग्री नॉर्थ से लेकर कितना 37 डिग्री नॉर्थ तक है। आया कि नहीं आया समझ में? ये वाला सिस्टम है। और अगर हम लोग बात करें किसकी, लॉन्गिट्यूड की, तो लॉन्गिट्यूड कितना बता रहा है, 68 डिग्री 7 मिनट्स ईस्ट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट्स ईस्ट। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर होगा हमारा 68 डिग्री 7 मिनट्स ईस्ट से लेकर कहाँ तक, कहाँ तक, यहाँ तक। और ये क्या है, 97 डिग्रीज 25 मिनट्स ईस्ट। कोई दिक्कत है क्या, बोलो आगे समझ में? तो ये इंडिया का लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल क्या है, एक्सटेंशन है। समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि सर 100% आ गया समझ में, ठीक है। ये वाला पेपर में क्वेश्चन आता है तो हम लोग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बड़े आगे आइए, आगे देखते हैं हम लोग और क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट बोल रहा है नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट, इंडिया का सबसे नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है? तो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट या नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट इंडिया का है इंदिरा कोल। इंदिरा कोल, सियाचिन ग्लेशियर पता है हम सबको, सियाचिन ग्लेशियर के पास ही पड़ता है इंदिरा कोल, और इंदिरा कोल हमारा सबसे नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का, ठीक है। सदर्न मोस्ट पॉइंट, तो सदर्न मोस्ट पॉइंट अगर पूछ रहा है ये, तो अगर मेनलैंड का पूछ रहा है तो मेनलैंड का पूछ रहा है तो कन्याकुमारी, जो कि तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है। और अगर किसके किसके बारे में पूछे ये, मेनलैंड आइलैंड के बारे में पूछे तो इंदिरा पॉइंट, जो कि ग्रेटर निकोबार आइलैंड में पड़ता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे देखिए जरा, देखो आगे क्या बोल रहा है। ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट क्या है, ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट इंडिया का, तो इंडिया का ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है किबिथू इन अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश का किबिथू, किबिथू ये क्या है, मोस्ट ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है। और अगर वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट देखें, वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट, तो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट जो है वो का वो कहाँ पर है, गुहार मोती। और गुहार मोती कहाँ पर पड़ता है, गुहार मोती पड़ता है कहाँ पर, गुजरात में। और गुजरात में भी कहाँ, रन ऑफ कच्छ में गुहार मोती, ठीक है। तो गुहार मोती देख लिया हम लोगों ने, किबिथू देख लिया हम लोगों ने, इंदिरा पॉइंट देख लिया हम लोगों ने, और कन्याकुमारी देख लिया हम लोगों ने, ठीक है। और कन्याकुमारी तमिलनाडु में है क्या? कन्याकुमारी तो केरला में है, आगे ना, तो यहाँ पे तमिलनाडु नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा केरला, ठीक है। आगे समझ में कोई दिक्कत? आइए, प्रिंटिंग मिस्टेक है वो थोड़ी सी, आगे आते आगे आते देखते हैं हमारे पास और क्या है। देखिए क्या बोल रहा है, seventh largest country in the world. तो इंडिया के बारे में बता रहा है, इंडिया क्या है, सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में, ठीक है। इंडियन इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जीएमटी मतलब ये क्या बोल रहा है, ग्रीन ग्रीनविच मीन टाइम जो है उससे हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है ये कितना आगे, तो पाँच मिनट, पाँच घंटे तीस मिनट आगे, पाँच घंटे तीस मिनट आगे। India is a union of states and union territories. तो ये बोल रहा है कि इंडिया क्या है, India union of states and union territories है। For administration purposes it is divided into 28 states and 8 union territories. और एडमिनिस्ट्रेशन पर्पजेस के लिए इंडिया क्या है, इंडिया को डिवाइड कर दिया गया है 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरीज में। The division is based mainly on the respective languages spoken in their in these areas. तो ये क्या बोल रहा है कि डिवीजन बेसिकली किस बेसिस पे किया गया है इंडिया में, तो हम सबको पता है कि स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन आया था। स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन 1953 में बना था, जिसको फजल अली कमीशन भी बोला जाता है। और फिर उस कमीशन के अकॉर्डिंग स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट बनाया था 1956 में, और लैंग्वेज के बेसिस पे स्टेट्स बनाने स्टार्ट किए थे। तो लैंग्वेज के बेसिस पे स्टेट्स क्या है इंडिया में बने हैं, ठीक है। तो ये क्या बोला, this division is based mainly on the respective language spoken in these areas, ठीक है। तो लैंग्वेज के हिसाब से स्टेट्स को बांट दिया गया, ये बिल्कुल सही बात है। States are further divided into districts. फिर बोल रहा है कि इंडिया जो है, इंडिया के स्टेट्स आगे डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइडेड है। Each state and union territory has a separate government to take care of its administrative needs. और ये क्या बोल रहा है, हर स्टेट और हर यूनियन टेरिटरी इसके पास क्या है, इसकी अपनी अपनी क्या है, खुद की गवर्नमेंट है, ताकि वो अपना एडमिनिस्ट्रेशन चला सके। आया कि नहीं आया समझ में, ठीक है। तो हम लोग क्या याद रखना है, सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में इंडिया, एरिया वाइज, आगे ना। इंडिया का जो इंडियन इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, आईएसटी, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, तो इंडिया का Indian standard time Greenwich mean time से कितना आगे है, पाँच घंटा तीस मिनट, पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। आया कि नहीं आया समझ। अच्छा, इससे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बताना कि हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है वो किन किन शहरों से होके गुजरता है, ठीक है, ये आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। आगे देखो क्या हो रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें देख ली हम लोगों ने। आगे बढ़ते थोड़ा सा देखते हैं आगे हमारे पास और क्या है। ये है पर्टिकुलर्स। पर्टिकुलर्स मतलब इंडिया के बारे में और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएगा। सबसे पहले क्या बता रहा है ये, इंडिया का नाम क्या है, अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन बताएगा कि इंडिया का नाम क्या है। तो इंडिया को रिपब्लिक ऑफ इंडिया कहते हैं हम लोग, या इसी को भारत गणराज्य भी बोलते हैं। या फिर अगर हम लोग सिंपली कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जाए तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है क्या, इंडिया दैट इज भारत. तो इंडिया के दो ही नाम मेंशन्ड है कॉन्स्टिट्यूशन में, एक इंडिया दूसरा भारत। आए क्या बोल रहा है, गवर्नमेंट कैसी है हमारे पास, गवर्नमेंट कैसी है, तो ये बोल रहा है कि एक sovereign socialist democratic republic with a parliamentary system of government. तो हमारे पास पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का मतलब कि हमारे पास पार्लियामेंट है, और पार्लियामेंट में क्या क्या है, हमारे पार्लियामेंट में हमारे पास लोकसभा है, राज्यसभा है और हमारे पास प्रेसिडेंट है। ऐसा ही है क्या? बिल्कुल ऐसा ही है। आगे ना, लोकसभा के राज्यसभा के इलेक्शंस होते हैं, प्रेसिडेंट के भी इलेक्शंस होते हैं, है ना। राज्यसभा के जो इलेक्शन होते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, ज़्यादा अंदर नहीं घुसते, लेकिन हमारे पास क्या पार्लियामेंट है, ठीक है। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, बल्कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है हमारे पास, ठीक है। इसके साथ साथ इंडिया के बारे में क्या बोल रहा है कि इंडिया सोशलिस्ट है, डेमोक्रेटिक है, लोकतंत्र पर चलने वाला है, ठीक है। सोशलिस्ट है मतलब इगैलिटेरियन सोसाइटी बनाने की बात करता है। रिपब्लिक है, रिपब्लिक मतलब कॉन्स्टिट्यूशन हम लोगों ने अडॉप्ट कर रखा है, ठीक है। और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ये तो देख लिया हम लोगों ने। आगे क्या बोल रहा है, लीगल सिस्टम। लीगल सिस्टम कैसा है इंडिया में? लीगल सिस्टम कैसा है? तो लीगल सिस्टम मतलब कानून व्यवस्था कैसी है इंडिया में? तो इंडिया की कानून व्यवस्था कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से चलती है। देखो क्या बोल रहा है, constitution of India is the original source of legal system in the country, आगे ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है, जो हमारा आइन है, जो हमारा संविधान है, उसके हिसाब से क्या करता है, पूरा की पूरा लॉ चलता है हमारा। इसके साथ साथ आप लोग आगे लिख सकते हो कि फिर आईपीसी की बुक्स है, है ना, इंडियन पीनल कोड वगैरह है, तो इसके अकॉर्डिंग चलता है, ठीक है। आईपीसी इंडियन पीनल कोड बोलता है, मतलब क्या, अब कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ी ना लिखा है कि कोई बंदा अगर चोरी करेगा तो उसको क्या सजा दी, दी जाएगी, या कोई बंदा मर्डर करेगा तो उसको क्या सजा दी जाएगी। तो उसके लिए हमारे पास दूसरी किताब है जिसको आईपीसी बोला जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं इंडियन पीनल कोड, है ना। फिर आगे इंडियन पीनल कोड भी दो टाइप की होती है, एक क्रिमिनल कोड होता है, एक सिविल कोड होता है, ठीक है। तो आप ज़्यादा अंदर नहीं घुसना है, बस अपने को ऊपर ऊपर से देखना है कि क्या क्या सिस्टम है इंडिया में, ठीक है। आगे तो क्या बोल रहा है, एग्जीक्यूटिव ब्रांच। एग्जीक्यूटिव ब्रांच मतलब इंडिया की पॉलिसीज वगैरह कौन बनाता है, इंडिया की पॉलिसीज वगैरह एग्जीक्यूट कौन करता है, ठीक है। तो हमें पता है क्या, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का हेड कौन होता है, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। कंट्री, कंट्री का हेड कौन होता है, प्रेसिडेंट, वही बताया गया। देखो क्या बोल रहा है, president of India is the head of the state, है ना। और स्टेट का मतलब मैंने तुम्हें बताया था क्या, स्टेट का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है ये हेड ऑफ द स्टेट होता है। हेड ऑफ द स्टेट का मतलब हेड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन या हेड ऑफ द कंट्री है ये, हाँ ना। तो पूरे के पूरे कंट्री का हेड कौन है, तो प्रेसिडेंट होता है। While prime minister is the head of the government. और प्राइम मिनिस्टर क्या होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है head of the government and runs office with the support of council of ministers. तो ये बोल रहा है कि प्राइम मिनिस्टर क्या होता है, हेड होता है, और प्राइम मिनिस्टर के अंडर में बहुत सारे मिनिस्टर्स होते हैं, बहुत सारे मिनिस्टर्स होते हैं, और इन सारे मिनिस्टर्स को और प्राइम मिनिस्टर को मिलाकर बोला जाता है क्या, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। क्या बोला जाता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बोला जाता है। कोई दिक्कत है क्या? ठीक है, आई क्या बोल रहा है, with the council of ministers who form the cabinet ministry. और ये लोग क्या करते हैं फिर कैबिनेट मिनिस्ट्री बनाते हैं। और कैबिनेट मिनिस्ट्री का मतलब क्या, ये लोग रूल करते हैं कहाँ पर, सेंट्रल गवर्नमेंट। ठीक है, यहाँ तक आ गया समझ में? यहाँ तक समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने क्या अंगूठे और बोलो कि सर हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया है, पेपर में आता है, उखाड़ के आ जाएंगे सर पेपर को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते, आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। और आगे क्या बता रहा है, लेजिस्लेटिव ब्रांच के बारे में बता रहा है। अब लेजिस्लेचर क्या होता है, वही लोकसभा राज्यसभा के बारे में बताएगा, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, Indian legislature comprises of Lok Sabha, Lok Sabha है हमारे पास लेजिस्लेचर में, एंड राज्यसभा। लोकसभा नाम से पता चल रहा है हाउस ऑफ द पीपल है, हाउस ऑफ द पीपल। और राज्यसभा काउंसिल ऑफ स्टेट्स है। काउंसिल ऑफ स्टेट्स मतलब हर स्टेट के जो एम एल एस है वो चुन चुन के आते हैं और राज्यसभा में बैठते हैं, और लोकसभा में तो डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, ठीक है। Forming both the houses of the parliament, और पार्लियामेंट के दो हाउस है और एक प्रेसिडेंट है, है ना। अगर कोई पूछे पार्लियामेंट के कितने पार्ट है, तो आप लोग, हम लोग आंसर देखेंगे क्या कि पार्लियामेंट के तीन पार्ट है। हमारा आंसर क्या होगा कि पार्लियामेंट के कितने पार्ट है, तीन पार्ट है, ठीक है। कौन से कौन से, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। लेकिन अगर क्वेश्चन आए क्या कि कितने हाउस है, अब प्रेसिडेंट हाउस तो नहीं है ना, घर तो नहीं है जिसके अंदर बैठ रहे जाके कोई, आगे ना, तो हाउस तो हमारे पास दो ही है, लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है। तो पार्लियामेंट में कितने हाउस है, तो पार्लियामेंट में दो हाउसेस है, ठीक है। पार्लियामेंट के पार्ट कितने, तो पार्लियामेंट के पार्ट तीन है, प्रेसिडेंट पार्ट है पार्लियामेंट का, ठीक है, इंटीग्रल पार्ट है। और जुडिशियल ब्रांच, तो जुडिशियल ब्रांच में हमें पता है क्या, जुडिशरी, कोर्ट, आगे ना, तो कौन आएगा, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट वगैरह वगैरह वगैरह। देखो क्या बोल रहा है, Supreme Court is of India is the apex body of the Indian legal system. तो इंडिया के लीगल सिस्टम का, कानून प्रणाली का सबसे हाईएस्ट बॉडी कौन है, सुप्रीम कोर्ट है। Followed by the other high courts and subordinate courts. और ये क्या बोल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट पूरे इंडिया में एक, आगे ना, इसके अंडर में हर स्टेट में क्या होते हैं, हाई कोर्ट्स। हर स्टेट में नहीं होता वैसे, लेकिन मोस्टली हर स्टेट में हाई कोर्ट्स होते हैं। और फिर इसके बाद हर डिस्ट्रिक्ट में क्या होता है, हर डिस्ट्रिक्ट में होते हैं district court, subordinate court, city courts वगैरह वगैरह। तो इन सबको बोला जाता है सबॉर्डिनेट कोर्ट्स, ठीक है। आगे समझ में समझ में आया तो दिखाओ जल्दी जल्दी से अंगूठे। आगे बढ़ते देखते हैं हमारे पास और क्या क्या है। तो देखो क्या बता रहा है, कुछ लिखा है क्या, नॉर्दर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया। अब हम लोग आते हैं किस पे, स्टेट्स पे। स्टेट्स देखेंगे, कैपिटल देखेंगे, एरिया देखेंगे, गवर्नर देखेंगे कौन है उसको, और चीफ मिनिस्टर देखेंगे कौन है। फटाफट फटाफट से देखते हैं। पहले देखते हैं हमारे पास नॉर्दर्न स्टेट्स में क्या क्या आता है। तो हमारे पास नॉर्दर्न स्टेट्स में आता है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा, ठीक है। हम सबको पता है कौन सा कौन सा कहाँ कहाँ पर है। तो ये हिमाचल प्रदेश है, ये उत्तराखंड है, ये उत्तर प्रदेश है, ये हरियाणा है और पंजाब है, ठीक है। ऐसा ही कुछ है क्या, देखो है ना, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा लिख दिया है, ठीक है। देखो क्या क्या बता रहा है। सबसे पहले बता रहा है किसके बारे में, सबसे पहले बता रहा है हमें हिमाचल प्रदेश के बारे में। और हिमाचल प्रदेश के बारे में देखो क्या बता रहा है, हिमाचल प्रदेश की समर में कैपिटल होती है शिमला, हिमाचल प्रदेश की समर में कैपिटल क्या होती है? शिमला। और विंटर में कैपिटल हो जाती है धर्मशाला। ठीक है, समर में कैपिटल शिमला, विंटर में धर्मशाला। फिर क्या बोल रहा है, चीफ मिनिस्टर कौन है यहाँ का? तो यहाँ का चीफ मिनिस्टर है सुखविंदर सिंह सुक्खू। सुखविंदर सिंह सुक्खू, कई बार करंट अफेयर्स में हम लोगों ने कर लिया इनके बारे में। गवर्नर यहाँ का कौन है? तो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है श्री शिव प्रताप शुक्ला। शिव प्रताप शुक्ला जी जो है यहाँ के गवर्नर है। टोटल यहाँ पर बारह डिस्ट्रिक्ट्स है। और कब एस्टेब्लिश हुआ ये स्टेट, एज अ स्टेट कब बना है? तो ये बना है 1971 में, पूरी तरीके से स्टेट बना है। इससे पहले ये यूनियन टेरिटरी था और पंजाब का पार्ट था हिमाचल प्रदेश। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश जो है इसका जन्म होता है या एस्टेब्लिश होता है। समझ में आया कि नहीं आया? तो सुखविंदर सिंह सुक्खू याद रख लेना, कैपिटल याद रख लेना शिमला और धर्मशाला, और गवर्नर याद रखना क्या, श्री शिव शिव प्रताप शुक्ला जी है। समझ में आया तो फटाफट फटाफट से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट है हमारे पास क्या, उत्तराखंड। उत्तराखंड तो ये क्या बता रहा है, उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? तो उत्तराखंड की विंटर में कैपिटल है देहरादून, देहरादून। ठीक है, और अगर समर की बात करें तो समर में इसकी कैपिटल जो है वो गैरसैन बन जाती है। क्या बन जाती है? गैरसैन, गैरसैन। ठीक है, तो गैरसैन समर की कैपिटल है और देहरादून इसकी विंटर की कैपिटल है। ठीक है, हम लोग सिर्फ और सिर्फ देहरादून ही जानते, गैरसैन वगैरह बहुत कम लोग पढ़ाते, तो मुझे लगा कि पढ़ा देना चाहिए आप लोगों को, है ना, क्या पता आ ही जाए पेपर में। ठीक है, तो गैरसैन समर कैपिटल है किसकी, उत्तराखंड की, और विंटर की कैपिटल इसकी देहरादून है। चीफ मिनिस्टर है इसके कौन, पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी है। और गवर्नर इसके है गुरमीत सिंह जी, गुरमीत सिंह जी। और टोटल इसमें कितनी डिस्ट्रिक्ट्स है, तेरह डिस्ट्रिक्ट्स है, थर्टीन, टोटल थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स है हमारे पास उत्तराखंड में। देखिए क्या बोल रहा है, on November nine two thousand Uttaranchal was carved out of Uttar Pradesh as the twenty seventh state of India. ठीक है, तो ये जो उत्तराखंड है, पहले इसका नाम क्या था, पहले इसका नाम था उत्तरांचल, उत्तरांचल, और इसको तोड़ा गया था उत्तर प्रदेश से। तो पहले ये उत्तर प्रदेश का पार्ट था, फिर उत्तर प्रदेश से इसको तोड़ के बना दिया गया था, है ना, it was carved out of Uttar Pradesh. और इसका नाम क्या था पहले, उत्तरांचल। और कब बनाया ये, नाइन्थ दिसंबर टू थाउजेंड को। इन जनवरी 2007 और 2007 में क्या हो जाएगा, इसका नाम चेंज कर दिया जाएगा और 2007 में इसका नाम चेंज करके रखा जाएगा उत्तराखंड। तो 2000 में बनाई है, 2000 में बनाया, नवंबर नाइन टू थाउजेंड। 2000 में इसका जो नाम था वो था क्या, उत्तरांचल नाम था इसका। ठीक है, बाद में क्या और किससे तोड़ा था ये, उत्तर प्रदेश से तोड़ के बनाया गया था इसको, ट्वेंटी सेवेंथ स्टेट ऑफ इंडिया था। और बाद में क्या हुआ, इसका नाम 2007 में चेंज करके उत्तराखंड रख दिया गया था। समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। इसके बारे में क्वेश्चन आता है तो हम लोग छोड़ेंगे नहीं, करके आ जाएंगे एकदम खतरनाक तरीके से। ठीक है, बढ़े आगे, चलो आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट हमारे पास है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल तो हम सबको पता ही है कि लखनऊ कैपिटल है, इसके चीफ मिनिस्टर हमेशा चर्चे में रहते हैं, तो योगी आदित्यनाथ जी का नाम पता ही है आप लोगों को। गवर्नर, यहाँ की जो गवर्नर है वो है श्रीमती आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल जो है गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश है। टोटल डिस्ट्रिक्ट 75 है, तो हम सबको पता है कि लार्जेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया है, तो 75 डिस्ट्रिक्ट्स है यहाँ पर, है ना। एस्टेब्लिश्ड इन, तो इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था? 1950 में एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है, 24 जनवरी 1950। और इसको पहले यू, यूनाइटेड प्रोविंसेस के नाम से जाना जाता था ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड में। किस नाम से जाना जाता था इसको? यूनाइटेड प्रोविंसेस के नाम से, यूनाइटेड प्रोविंसेस, ठीक है। और बाद में फिर इसका हिंदीकरण किया हम लोगों ने आज़ादी के बाद, इसका नाम यूपी ही रखा लेकिन उत्तर प्रदेश बना दिया, ठीक है। And it is the largest state of India by population. तो पॉपुलेशन की अगर बात करें तो पॉपुलेशन के हिसाब से लार्जेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया है। 75 इसमें डिस्ट्रिक्ट्स है, ठीक है। आनंदीबेन पटेल इसके गवर्नर है, योगी आदित्यनाथ इसका चीफ मिनिस्टर है। समझ में आया कि नहीं आया? 75 के 75 डिस्ट्रिक्ट दिख रहे हैं क्या? देख लो, ठीक है। बड़े आगे चलो, दिखाओ अंगूठा अपना फटाफट फटाफट से आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट अपने पास है क्या? नेक्स्ट अपने पास है पंजाब। पंजाब, ठीक है। पंजाब की कैपिटल हमें पता है, हरियाणा और पंजाब की सेम कैपिटल है जिसको अपन चंडीगढ़ कहते हैं। चीफ मिनिस्टर कौन है इसके? तो चीफ मिनिस्टर इसके इस बार है भगवंत मान जी, आम आदमी पार्टी से। आम आदमी पार्टी आगे ना, आप आम आदमी पार्टी से कौन है? भगवंत मान चीफ मिनिस्टर है। गवर्नर कौन है? तो गवर्नर है इसके कौन? बनवारी लाल पुरोहित। तो श्री बनवारी लाल पुरोहित जी जो है इसके गवर्नर है। टोटल इसमें 22 डिस्ट्रिक्ट है और इसको 1966 में बनाया गया था, है ना। तो पंजाबी स्पीकिंग पॉपुलेशन को अलग कर दिया गया था 1966 में और पंजाब बना दिया गया था। हिंदी स्पीकिंग पॉपुलेशन को इससे अलग करके बना दिया गया था क्या? हरियाणा, ठीक है। चलो पंजाब देख लिया, आगे आते हैं हरियाणा भी आते हैं। हरियाणा में आते हैं तो हरियाणा भी पंजाब के साथ ही बना है, एक ही है ना, क्योंकि बड़ा पंजाब था और बड़े पंजाब के दो हिस्से हो गए थे। इंडिया वाले पंजाब में बड़ा पंजाब था, उसके दो हिस्से हो गए, एक हिस्सा बना क्या पंजाब, दूसरा हिस्सा बना हरियाणा, ठीक है। तो आप क्या बोल रहे हैं, हरियाणा की कैपिटल क्या है? तो हरियाणा की कैपिटल भी चंडीगढ़ है। चीफ मिनिस्टर कौन है इसका? तो इसका चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर। और गवर्नर कौन है? तो गवर्नर जो है वो है बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय। तो बंडारू दत्तात्रेय जो है वो यहाँ के गवर्नर है। टोटल डिस्ट्रिक्ट इसके 22 है और ये भी बना है फर्स्ट नवंबर 1966 को, हरियाणा, है ना। दूध दही का खाना मारा हरियाणा, वही, ठीक है। बड़े आगे चलो आगे बढ़ते हैं, वेस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया में आते हैं। तो western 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 states of India, देखो क्या बता रहा है, किस किस का नाम ले रहा है ये? नाम ले रहा है राजस्थान का, गुजरात का, महाराष्ट्र का, गोवा का, ठीक है। लिखने की जरूरत है क्या? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और गोवा, ये चार आते हैं किसमें? वेस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया में। आइए इनके बारे में फटाफट से इंफॉर्मेशन लेते हैं। सबसे पहले कौन है? सबसे पहले है राजस्थान, है ना, पधारो मारो देश रे, है ना, राजस्थान। तो राजस्थान के बारे में क्या बता रहा है कि इसकी कैपिटल क्या है सबसे पहली चीज, तो इसकी कैपिटल है जयपुर। चीफ मिनिस्टर इसके कौन है? अशोक गहलोत है, ठीक है। गवर्नर कौन है? तो गवर्नर इसके है श्री कलराज मिश्रा जी, श्री कलराज मिश्रा। टोटल 33 डिस्ट्रिक्ट्स है, तो मतलब डिस्ट्रिक्ट के मामले में किससे कम है? डिस्ट्रिक्ट के मामले में ये उससे कम है, क्या नाम है, उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश के 75 डिस्ट्रिक्ट्स पढ़े हम लोगों ने, ठीक है। इसके कितने? 33 डिस्ट्रिक्ट्स है। एस्टेब्लिश कब हुआ था? तो 1949 में बना था ये, मतलब उत्तर प्रदेश से पहले बना ये, है ना, थर्टीएथ मार्च 1949। थार डेजर्ट है इसमें, हम सबको पता है, एरिया वाइज सबसे बड़ा स्टेट भी होगा ये। तो ये क्या हो रहा है, थार डेजर्ट जिसको हम लोग ग्रेट इंडियन डेजर्ट बोला जाता है, is located partly in Rajasthan and partly in Punjab and Sindh, Sindh provinces eastern Pakistan, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि जो थार, था, थार डेजर्ट है वो कुछ तो किस साइड है, कुछ तो है अपने पास यहाँ पर राजस्थान में, और कुछ कहाँ पर है, कुछ सिंध, सिंध सिंध स्टेट ऑफ पाकिस्तान में है, और कुछ पंजाब में भी है, कुछ हमारे पंजाब में है और कुछ उनके पंजाब में, पाकिस्तान वालों के, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या बोल रहा है, largest state of India by area, और अगर एरिया वाइज देखा जाए तो इंडिया, इंडिया का लार्जेस्ट स्टेट कौन है, Rajasthan, largest state of India by area, ठीक है। बढ़े आगे, आगे बढ़े, समझ में आ गया पक्का? दिखाओ जरा अंगूठा। आगे बढ़ते फिर और देखते हैं हमारे पास और क्या है। नेक्स्ट देखो क्या है, किसके बारे में बता रहा है, गुजरात के बारे में बता रहा है क्या? बिल्कुल गुजरात के बारे में बता रहा है। गुजरात की कैपिटल क्या है? तो गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, ठीक है। कई जने जो है वो अहमदाबाद में कंफ्यूज हो जाते हैं कि गुजरात की कैपिटल अहमदाबाद है, तो अहमदाबाद गुजरात की कैपिटल नहीं है, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है। गांधी से याद रख लेना, गांधी जो है कहाँ के थे, गुजरात के थे, गांधीनगर कैपिटल ऑफ गुजरात है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है? तो चीफ मिनिस्टर यहाँ के है भूपेंद्र भाई पटेल। गवर्नर है श्री आचार्य देवव्रत, आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर है। 33 डिस्ट्रिक्ट है टोटल, और इसको फर्स्ट मई 1960 को बनाया था, ठीक है। तो पहले क्या था, ये पूरा के पूरा, ये जो पूरा था, ये, ये बॉम्बे स्टेट था पूरा। क्या था ये? बॉम्बे स्टेट, बॉम्बे था ये, ठीक है। फिर इस बॉम्बे स्टेट को फर्स्ट में 1960 के इसमें दो हिस्से हुए, गुजराती स्पीकिंग पॉपुलेशन और मराठी स्पीकिंग पॉपुलेशन अलग हुई। गुजराती स्पीकिंग पॉपुलेशन ने बना दिया गुजरात और मराठी स्पीकिंग पॉपुलेशन ने बना दिया महाराष्ट्र। इसका मतलब महाराष्ट्र और गुजरात एक ही टाइम पीरियड में बने, महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये दोनों एक ही टाइम पीरियड में बने, गुजरात भी और महाराष्ट्र भी। गुजरात जो है 1960, महाराष्ट्र भी 1960, दोनों का बर्थ फर्स्ट मई का, ठीक है। चलो आगे देखते हैं जरा महाराष्ट्र के बारे में। तो महाराष्ट्र का एरिया देख लो इस साइड जरा, देख लिया क्या, है ना, फ्लैग की तरह, फ्लैग की तरह, ये देखो बन गया फ्लैग, है ना। चलो देखो अभी क्या बोल रहा है, कैपिटल क्या है इसकी, तो कैपिटल हमें पता है कि इंडिया की कमर्शियल कैपिटल या फाइनेंशियल कैपिटल इसकी कैपिटल है महाराष्ट्र की, जो कि मुंबई है, है ना। चीफ मिनिस्टर इसके अब एकनाथ शिंदे है, एकनाथ शिंदे। गवर्नर है श्री रमेश बायस, है ना, नाम में बायस है इनके। तो ये क्या बोला है, गवर्नर कौन है यहाँ के, श्री रमेश बायस। टोटल 36 डिस्ट्रिक्ट्स है, 36 डिस्ट्रिक्ट्स, और फर्स्ट मई 1960 को ही इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। Third largest state by area, और अगर एरिया वाइज देखा जाए तो थर्ड लार्जेस्ट स्टेट है एरिया वाइज, ठीक है। Second largest state area wise कौन सा है, Second largest state area wise है Madhya Pradesh. Third largest state area wise है महाराष्ट्र, ठीक है। और ये क्या बोल रहे हैं, second largest state by population, तो first largest state by population Uttar Pradesh, और उसके बाद पॉपुलेशन में सबसे ज़्यादा कौन है, महाराष्ट्र। तो जय जय महाराष्ट्र माझा, है ना, किया था हम लोगों ने current affairs, ये जय जय महाराष्ट्र माझा गरजा महाराष्ट्र मेरा, किया था क्या हम लोगों ने, जब मैं बता रहा था कि उन्नीस फरवरी को छत्रपति शिवाजी महाराज की बर्थ एनिवर्सरी थी, उस दिन ये लोग इसी गाने को अडॉप्ट कर रहे थे as state song of Maharashtra, है ना, कर लिया इन लोगों ने अडॉप्ट। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, गोवा, गोवा को देखते हैं। तो गोवा की कैपिटल क्या है, गोवा की कैपिटल है Panaji, smallest state of India, और सिर्फ दो ही डिस्ट्रिक्ट्स है इसमें। तो डिस्ट्रिक्ट देखो कितने, दो। चीफ मिनिस्टर देखो कौन है, तो चीफ मिनिस्टर यहाँ का है प्रमोद सावंत, प्रमोद सावंत यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। और गवर्नर है श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई, ठीक है। तो पी एस श्रीधरन पिल्लई जो है यहाँ के गवर्नर है, प्रमोद सावंत यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। टोटल इसमें सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट्स है, और बनाया गया कब बनाया देखो, 1987, थर्टीएथ मई 1987 को ये एस्टेब्लिश्ड हुआ है, ठीक है। आगे तो क्या हो रहा है, स्मॉलेस्ट स्टेट बाय एरिया, और अगर एरिया वाइज देखा जाए तो स्मॉलेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया, सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट्स ही है इसमें, है ना। और पहले काफ़ी डिबेट हुई, महाराष्ट्र वाले कह रहे थे कि हमें दे दो गोवा, हमें दे दो, लेकिन फिर गोवा वाले उड़ के प्रोटेस्ट में और कहा कि हम लोगों को जो है यहाँ पे वोटिंग वगैरह हुई थी, प्लेबिसाइट वगैरह हुआ था, फिर यहाँ के लोगों ने कहा कि हम लोगों को अलग स्टेट बनाना है, और फिर अलग स्टेट बना दिया गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, सेंट्रल स्टेट्स ऑफ इंडिया देखते हैं। तो सेंट्रल स्टेट कौन सा कौन सा हो सकता है, सेंट्रल स्टेट में एक तो ये आएगा और एक ये आएगा, तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। देखो ज़रा और कुछ है क्या, बस यही है दोनों, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ जो है इंडिया के सेंट्रल स्टेट्स में आते हैं, सेंट्रल स्टेट्स ऑफ इंडिया, ठीक है। आइए देखो क्या बोल रहा है इसके बारे में। सबसे पहले मध्य प्रदेश के बारे में बता रहा है। मध्य प्रदेश के बारे में क्या बता रहा है ये, कैपिटल इसकी क्या है, भोपाल, सुरमा भोपाली वाला, है ना। भोपाल इसका क्या है, ए क्या कर रिया है, है ना, वही वाला। तो कैपिटल, कैपिटल क्या है इसकी, भोपाल है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के है शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। गवर्नर कौन है, तो मंगू भाई छगन भाई पटेल, है ना। तो मंगू भाई छगन भाई पटेल यहाँ के क्या है, गवर्नर है। टोटल 52 डिस्ट्रिक्ट है इसमें, ठीक है। और एस्टेब्लिश कब हुआ ये? फर्स्ट नवंबर 1956, फर्स्ट नवंबर 1956 में एस्टेब्लिश हुआ ये। और सेकेंड लार्जेस्ट स्टेट है बाय एरिया। अगर एरिया वाइज देखा जाए तो किसके बाद? राजस्थान के बाद सेकेंड नंबर पे आता है और फिर इसके बाद महाराष्ट्र आएगा, ठीक है। ये है मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश पहले ये था, है ना, ये भी इसी में आता, लेकिन बाद में क्या कर दिया, इसको तोड़ दिया गया और इसको छत्तीसगढ़ बना दिया गया, ठीक है। आइए देखते हैं छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ देखो क्या बोल रहा है, कैपिटल क्या है छत्तीसगढ़ की? तो छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर। चीफ मिनिस्टर इसके कौन है? तो भूपेश, भूपेश बघेल जी जो है इसके चीफ मिनिस्टर है। गवर्नर है बिस्वा भूषण हरिचंदन, ठीक है। तो बिस्वा भूषण हरिचंदन जो है इसके यहाँ के क्या है, गवर्नर है। और टोटल यहाँ पे कितने डिस्ट्रिक्ट्स है? 28 डिस्ट्रिक्ट है। इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ बादल में बता रहा है, देखो क्या बता रहा है। Chhattisgarh carved out of Madhya Pradesh, तो ये कह रहा है कि छत्तीसगढ़ जो है इसको मध्य प्रदेश से अलग किया गया है, ठीक है। ऑन नवंबर 1 2000, कब? फर्स्ट नवंबर 2000 को, as 26 state of the union, ठीक है। तो हम लोगों ने एक 27 स्टेट पढ़ा और एक 26 स्टेट, स्टेट पढ़ा। 27 स्टेट पढ़ा था हम लोगों ने उत्तराखंड, जिसको उत्तर प्रदेश से अलग कर दिया गया था नाइन्थ नवंबर 2000 को, और इसको फर्स्ट नवंबर 2000 पे 26 स्टेट ऑफ द यूनियन बनाया गया, ठीक है। 26वां स्टेट बनाया गया था किसको? छत्तीसगढ़ को, है ना, मतलब उत्तराखंड से जस्ट पहले, है ना। ये एक तारीख, वो 9 तारीख, ठीक है। आगे देखो क्या बता रहा है छत्तीसगढ़। इसके बाद आते हैं हम लोग ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया। अब क्या लगता है ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया में क्या क्या आएगा? देखो जरा क्या आएगा। बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल और ओडिशा। तो बिहार का है बिहार, झारखंड ये रहा, बिहार से टूट के बना है, वेस्ट बंगाल ये रहा और ओडिशा ये रहा, ठीक है। बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल और ओडिशा के बारे में है हमारे पास। देखिए क्या बता रहा है। बिहार, जिया हो बिहार के लाला, जिया तू हजार साला, सुना क्या गाना? चलो बिहार की कैपिटल क्या है? तो बिहार पटना कैपिटल है, है ना। और एक टाइम था जब बिहार को सिर्फ और सिर्फ लालू प्रसाद यादव के नाम से जाना जाता था, है ना। तो बढ़िया आदमी, मुझे तो बढ़िया लगता है, है ना। वो घोटाले घोटाले छोड़ो भाई, पर्सनल, पर्सनली जो है लालू प्रसाद यादव जो है, है ना, कहावत चलती थी क्या, जब तक रहेगा समोसे में आलू, है ना, तब तक बिहार में रहेगा लालू। अब जेल में है बेचारा। खैर कैपिटल, तो कैपिटल क्या है? पटना कैपिटल है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है? नीतीश कुमार जी जो है यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। आ, गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो है यहाँ के गवर्नर है। टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट्स है इसमें? तो टोटल इसमें है डिस्ट्रिक्ट्स 38, 38 डिस्ट्रिक्ट्स है। और इसको एस्टेब्लिश किया गया था कब? 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950 को क्या किया गया था, इसको एस्टेब्लिश किया गया था। Third largest state by population, तो पॉपुलेशन के हिसाब से थर्ड लार्जेस्ट स्टेट है। तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और फिर कौन सा, कौन सा बिहार, बिहार, ठीक है। बढ़े थोड़ा सा आगे, आगे बढ़ते और देखते हैं कि हमारे पास और क्या है। नेक्स्ट देखो क्या बोल रहा है, नेक्स्ट बता रहा है यहाँ पे झारखंड के बारे में, झारखंड के बारे में, झारखंड के बारे में क्या बता रहा है कि कैपिटल क्या है, तो कह रहा है कि झारखंड की सबसे पहले बता रहा है कैपिटल जो है वो रांची है, ठीक है। चीफ मिनिस्टर कौन है, तो चीफ मिनिस्टर झारखंड का जो है उस उनका नाम है हेमंत सोरेन। हेमंत सोरेन जो है चीफ मिनिस्टर है झारखंड के। गवर्नर है सीपी राधाकृष्णन, यहाँ के गवर्नर है। और टोटल डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे कितने हैं, तो टोटल डिस्ट्रिक्ट्स जो है 24 डिस्ट्रिक्ट्स है टोटल यहाँ पे, ठीक है। कहाँ पर? झारखंड में, झारखंड में। और झारखंड टूटा कहाँ से? झारखंड टूटा है बिहार से ही, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, Jharkhand was carved out of Bihar on November fifteenth, ठीक है। तो नवंबर 1, नवंबर 9, नवंबर फिफ्टींथ 2000, ठीक है। तो सबसे पहले क्या निकला था? सबसे पहले बना था क्या? छत्तीसगढ़, उसके बाद बना उत्तराखंड, उसके बाद 2000 में ही पंद्रह, पंद्रह नवंबर को क्या बना? 15 नवंबर को बन गया है झारखंड, ठीक है। As the twenty eighth state of the union, अट्ठाईसवां स्टेट बन गया था ये इंडियन यूनियन का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या बोल रहा है? वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल है ना, रसगुल्ला, ठीक है। तो देखो क्या बोल रहा है वेस्ट बंगाल के बारे में। तो वेस्ट बंगाल के बारे में सबसे पहली चीज बोल रहा है कि इसकी कैपिटल जो है वो क्या है? कोलकाता है। कोलकाता, पहले इसको कलकत्ता के नाम से जाना जाता था, है ना। इंडिया की कैपिटल थी दिल्ली से पहले, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट भी यही पे था, सारा पूरा की पूरा एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर था। और आप लोग मुझे बताओगे कि आ, जो कैपिटल है वो कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट कब हुई, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हिंट दे देता हूँ, 1900 से लेकर 2000 के बीच में। क्या सर क्या हिंट दिया, मैं ऐसे ही देता हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर बताना मुझे। तो कैपिटल क्या है इसका? कैपिटल है कोलकाता। चीफ मिनिस्टर कौन है? तो ममता बनर्जी चीफ मिनिस्टर है ऑफकोर्स। और गवर्नर यहाँ के है कौन? सी वी आनंदा बोस। तो सी वी आनंदा बोस यहाँ के गवर्नर है, चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी है, दीदी है ना, दीदी ओ दीदी है ना। चलो खैर, टोटल डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पर कितने? 23 डिस्ट्रिक्ट है टोटल, 23 डिस्ट्रिक्ट्स। और 26 जनवरी 1950 को बनाई है। 26 जनवरी 1950 मतलब जिस दिन हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट करा था उसी दिन वेस्ट बंगाल भी बना था। आए कि नहीं आया समझ में, है ना। बंगाली स्पीकिंग पॉपुलेशन रहती है यहाँ पर। फिर अपना आ रहे हैं किस पे? ओडिशा पे। ओडिशा, ये देखो दिख रहा है ओडिशा, ठीक है। देखो ओडिशा के बारे में क्या बता रहा है, कैपिटल क्या है ओडिशा की? तो ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, है ना, भुवनेश्वर कैपिटल है ओडिशा की। चीफ मिनिस्टर यहाँ के हैं नवीन पटनायक, नवीन पटनायक। श्री गणेशी लाल जो है यहाँ के गवर्नर है। टोटल 30 डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर। और एस्टेब्लिश हुआ ये 1 अप्रैल 1936। अभी अभी हम लोगों ने उत्कला दिवसा या बिहार सॉरी क्या नाम है, ओडिशा डे मनाया था, है ना, 1 अप्रैल को मनाया था क्या, ठीक है। तो उत्कला दिवसा या ओडिशा डे जो है 1 अप्रैल 1936। और मैंने आप लोगों को बताया था कि ये आ, बिहार, उड़ीसा और मद्रास, इन तीनों के स्टेट्स से कार्व आउट होके बना है, ठीक है। तो मद्रास के दो डिस्ट्रिक्ट्स थे इसमें और मेनली पोर्शन था उड़ीसा का और किसका, बिहार का, और ओडिया स्पीकिंग पॉपुलेशन को अलग कर दिया गया था, है ना। तो 1936 में बनाई है। भुवनेश्वर, नवीन पटनायक चीफ मिनिस्टर, गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर है। टोटल डिस्ट्रिक्ट्स 30 है और फर्स्ट अप्रैल 1936 को क्या हुआ है, फर्स्ट अप्रैल 1936 को इसको एस्टेब्लिश किया गया था। आइए आगे देखते हैं सदर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया। तो अब सदर्न स्टेट्स में बचा ही कौन सा? सदर्न स्टेट्स में बचा हमारे पास तेलंगाना, आगे ना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु, ठीक है। तो इन पांच के बारे में भी देख लेते हैं फटाफट फटाफट से। फिर अपने पास बचेगा क्या, सिर्फ अपने पास बचेगा ये बता रहा है क्या, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका। इसके बाद सिर्फ हमारे पास सेवन स्टेट्स बन जाएंगे, फिर हमारी जो वीडियो है खत्म भी हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहली चीज़ क्या बता रहा है, ये आंध्र प्रदेश के बारे में बता रहा है। आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश के बारे में क्या बता रहा है कि आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती है, बिल्कुल सही है। आंध्र प्रदेश की अभी तक कैपिटल अमरावती है, लेकिन चेंज होने वाली है, और चेंज होके क्या होने वाली है ये आप लोग बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चीफ मिनिस्टर के यहाँ के कौन है, तो चीफ मिनिस्टर यहाँ के है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, है ना, बढ़िया बंदा, अच्छा काम करता है, ठीक है। तो वाई एस जगन मोहन रेड्डी जो है ये यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। गवर्नर यहाँ के है एस अब्दुल नज़ीर। तो ये मैंने अभी अभी आप लोगों को पढ़ाया था फरवरी के महीने में कि एस अब्दुल नज़ीर है ना, जो सुप्रीम कोर्ट के वकील थे, जो उसमें भी थे बाबरी मस्जिद और राम मंदिर वाले केस में, ठीक है। तो इनको बना दिया गया है गवर्नर ऑफ आंध्र प्रदेश, ठीक है। टोटल डिस्ट्रिक्ट कितने हैं यहाँ पर, तो टोटल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर है तेरह, थर्टीन डिस्ट्रिक्ट है। देखो क्या हो रहा है, first state formed on the linguistic basis. तो हम सबको पता है कि लैंग्वेज के बेसिस पे बनने वाला पहला स्टेट था, 1953 में बनाया ये, ठीक है। First state formed on the linguistic basis is Andhra Pradesh, carved out of Madras Presidency. Andhra Pradesh formed on November 1 1956। तो नवंबर 1 1956 को तो इसको क्या मिला है, आ, क्या कहते हैं उसको, स्टेटहुड मिला, लेकिन उससे पहले ये 1953 में बन चुका था। 1953 जब पोत्ती श्रीरामुलु है ना, विशाला आंध्रा प्रोटेस्ट हुआ था यहाँ पर। कौन सा प्रोटेस्ट हुआ था, विशाला आंध्रा प्रोटेस्ट हुआ था आंध्र प्रदेश में, ठीक है। और एक बंदा था जिसका नाम था पोत्ती, पोत्ती श्रीरामुलु, श्रीरामुलु। और पोत्ती श्रीरामुलु ने 56 डेज का फास्ट रखा था, 56 डेज हंगर स्ट्राइक पर रहा था ये। इसने कहा था कि या तो क्या आंध्र प्रदेश बना दो, या तो हंगर स्ट्राइक तब तक करूंगा जब तक तुम लोग बना बनाओगे नहीं। तो इसकी डेथ हो गई उसमें, किसकी, पोती श्रीरामुलु ने। और फिर आंध्र प्रदेश के लोगों ने पिटाई कर दी पुलिस वालों की, फिर आर्मी आई, आर्मी वालों की पिटाई कर दी, आर्मी ने भी पिटाई कर दी, ठीक है। फिर बाद में बोला गया कि भैया आंध्र प्रदेश बना दो। तो 1953 में वैसे बन चुका था, लेकिन क्योंकि स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो है वो 1956 में आया, तो 1956 लिख लेते हैं, नवंबर 1 1956, ठीक है। तो पहला, सबसे पहला स्टेट जिसको बनाया गया on the basis of language वो कौन सा है, वो है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है। चलो आगे देखते हैं तेलंगाना। तो तेलंगाना तो लेटेस्ट स्टेट है हमारा, है ना, सेकेंड जून सेकेंड जून 2014। देखो क्या बोल रहा है, हैदराबाद कैपिटल है इसकी, है ना। पहले हैदराबाद कैपिटल किसकी थी, तो पहले हैदराबाद कैपिटल थी आंध्र प्रदेश की, ठीक है। फिर आंध्र प्रदेश से ही टूट के बनाई है, ठीक है। तो क्या बोल रहा है देखो, ये बोल रहा है कि हैदराबाद कैपिटल है किसकी, हैदराबाद कैपिटल है तेलंगाना की। चीफ मिनिस्टर यहाँ के है के चंद्रशेखर राव, इंपॉर्टेंट बंदा है, अच्छा बंदा है, बहुत अच्छा काम करता है। के चंद्रशेखर राव, इसकी अपनी खुद की पॉलिटिकल पार्टी है, तो इसके पॉलिटिकल पार्टी का नाम क्या है ये मुझे बताना। और इसको के सी आर बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, के सी आर, के चंद्रशेखर राव को। गवर्नर यहाँ के कौन है, तो यहाँ की गवर्नर एक महिला है जिस, जिनका नाम है तमिलिसई सौंदरराजन। तमिलिसई सौंदरराजन यहाँ के गवर्नर है। टोटल डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पर कितने, 33 डिस्ट्रिक्ट्स है, मतलब अच्छा खासा बड़ा है, ठीक है। और on second June 2014 Telangana was carved out of Andhra Pradesh with Hyderabad as its capital. और सेकेंड जून 2014 को क्या किया गया था, तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से हटा दिया गया था और कैपिटल इसकी रखी गई थी क्या, कैपिटल इसकी बनाई गई थी हैदराबाद, हैदराबाद, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर, ओ क्वेश्चन नहीं, नेक्स्ट हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर देखो किसके बारे में, कर्नाटका, कर्नाटका है ना, यन्न नल पोड़ी के, ठीक है। कर्नाटका, नीरकुदड़े, नीरकुदड़े का मतलब क्या होता है, पानी कहाँ है, ऐसा कुछ होता है, है ना। मैं बचपन में था, हम लोग गए थे यहाँ पे। खैर चलो, तो कैपिटल क्या है यहाँ का, कैपिटल है यहाँ का बेंगलुरु, बेंगलुरु है ना। पहले बैंगलोर था, फिर इसको इसका कन्नडाइजेशन किया गया, फिर इसको बनाया गया बेंगलुरु। चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है, तो बसवराज बोम्मई है, है ना। गवर्नर यहाँ के है श्री थवरचंद गहलोत, थवरचंद गहलोत यहाँ के गवर्नर है। 31 डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर और इसको एस्टेब्लिश किया है फर्स्ट नवंबर 1956, फर्स्ट नवंबर 1956 को एस्टेब्लिश किया गया है, मतलब महाराष्ट्र और गुजरात बनने से भी पहले बना है क्या, कर्नाटका, कर्नाटका, ठीक है। बसवराज बोम्मई न्यूज़ में रहते हैं कई बार, ठीक है। श्री थवरचंद गहलोत भी रख लेना याद, ठीक है। जगह तो पता ही है कहाँ पर है, ठीक है। बढ़िया, आगे चलो, आगे क्या है हमारे पास, केरला, केरला है ना। और केरला क्या है, केरला क्या है, केरला स्टेट है, है ना। केरला मॉडल, बार बार केरला के बारे में पढ़ते रहते हैं अपन, है ना, कि कम्युनिस्ट बहुत स्ट्रांग थे यहाँ पर, लेफ्ट, लेफ्ट आइडियोलॉजी बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर केरला, है ना। और रेड कलर से दिखाते हैं ये लोग अपने आप को, क्यों, क्योंकि कम्युनिस्ट है और कम्युनिस्ट का कलर रिवॉल्यूशन वाला कलर होता है, रिवॉल्यूशन वाला कलर मतलब रेड कलर। देखो क्या बता रहा है, कैपिटल क्या है इसकी, तो कैपिटल इसकी है थिरुवनंतपुरम, थिरुवनंतपुरम जो है इसकी कैपिटल है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के है कौन, पिनरई विजयन, पिनरई विजयन यहाँ की, यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है। गवर्नर है श्री आरिफ मोहम्मद खान, तो आरिफ मोहम्मद खान जो है यहाँ के गवर्नर है। टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर, तो टोटल 14 डिस्ट्रिक्ट्स है और it was established on first November 1956, ठीक है। तो फर्स्ट नवंबर 1956 को इसको बना दिया गया था। आया क्या नहीं आया समझ आ गया, ठीक है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और, और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारे पास और क्या है। तमिलनाडु, तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु, तमिलनाडु के बारे में देखो क्या बता रहा है ये, कैपिटल क्या है इसका, तो सबसे पहले चीज़ बता रहा है कि जो तमिलनाडु कैपिटल है वो है चेन्नई, चेन्नई कैपिटल है इसकी। एम के स्टालिन बहुत बढ़िया बंदा है, एम के स्टालिन की पॉलिटिकल पार्टी का नाम बताना आप लोग मुझे, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, चीफ मिनिस्टर कौन है इसका, M K Stalin chief minister है। गवर्नर कौन है, तो गवर्नर है Shri R N Ravi, Shri R N Ravi यहाँ के गवर्नर है। टोटल 38 डिस्ट्रिक्ट है यहाँ के। और एस्टेब्लिश कब हुआ था ये, तो फर्स्ट नवंबर 1956 को एस्टेब्लिश किया गया है, ठीक है। क्या, तमिलनाडु, ठीक है। सारे हो गए क्या साउथ के अपने पास, सारे हो गए लगता। अब आए अपने पास नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, है ना, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बारे में क्या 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 बता रहा है, कह रहा है कि सात स्टेट्स है। कौन से कौन से स्टेट्स है देखो जरा। अरुणाचल प्रदेश सबसे ऊपर, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड, ठीक है। सात स्टेट्स है। और ये जो सात के सात स्टेट है इनको सेवन सिस्टर्स बोला जाता है। और एक यहाँ पर हमारे पास सिक्किम भी है, सिक्किम, और सिक्किम को बोला जाता है brother of this seven sisters, है ना, कि ये सात बहनों का ये भाई है, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, कौन से कौन से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है हमारे पास, तो आसाम है, त्रिपुरा है, मेघालय है, मणिपुर है, नागालैंड है, अरुणाचल प्रदेश है, मिजोरम है और सिक्किम है। The states of the north east north east are called seven sisters, तो सेवन सिस्टर्स बोला जाता है ऊपर के साथ को। और सिक्किम के बारे में क्या बता रहा है, सिक्किम के बारे में बता रहा है कि it is casually called the brother of the seven sisters, और सात सात बहनों का भाई बोला जाता है इसको, सिक्किम को। लेकिन इतना छोटा भाई है, है ना, सारी की सारी बहनों से छोटा है ये सिक्किम, ठीक है। देखिए इनके बारे में इंफॉर्मेशन क्या है हमारे पास, आइए फटाफट फटाफट से देखते हैं इनके बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले आसाम, तो आसाम, आसाम की कैपिटल क्या है, दिसपुर, दिसपुर है ना। चीफ मिनिस्टर तो हमें पता ही है यहाँ का कौन है, <clears throat> हेमंत बिस्वा शर्मा है। <clears throat> तो हेमंत बिस्वा शर्मा यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। गवर्नर गुलाब चंद कटारिया है, गुलाब चंद कटारिया यहाँ के क्या है, गवर्नर है गुलाब चंद कटारिया। 33 डिस्ट्रिक्ट्स है इसमें और इसको एस्टेब्लिश किया गया था 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950। और अब मुझे बताओ जल्दी जल्दी से कि और कौन सा हम लोगों ने अभी अभी एक स्टेट पढ़ के आए थे जो 26 जनवरी 1950 को एस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। दूसरा देखो क्या बता रहा है, दूसरा बता रहा है ये त्रिपुरा के बारे में। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है, Agartala, Agartala is the capital of Tripura. Manik Saha, ये वाली न्यूज़ मैंने आपको लो, आप लोगों को अभी अभी पढ़ाई है कि मानिक साहा जो है वो नए नए चीफ मिनिस्टर बने हैं अभी, किसके, आ, त्रिपुरा के, त्रिपुरा के। और सत्यदेव नारायण आर्य जो है वो यहाँ के गवर्नर है। टोटल आठ डिस्ट्रिक्ट्स है यहाँ पर और 21 जनवरी 1972 को इसको एस्टेब्लिश किया गया था त्रिपुरा को, 1972। आगे देखो क्या बोल रहा है, तीसरा हम लोग आ रहे हैं किसके पास, मेघालय के पास, मेघालय। और मेघालय की कैपिटल क्या है, तो मेघालय की कैपिटल है शिलोंग। कॉनरेड सांगमा, इसके बारे में पढ़ाया था मैंने अभी जस्ट न्यूज़ current affairs आप लोगों को कि कॉनरेड सांगमा नए चीफ मिनिस्टर बने किसके, किसके, मेघालय के, ठीक है। और फागू चौहान यहाँ की क्या है, फागू चौहान जो है यहाँ के गवर्नर है। टोटल 11 डिस्ट्रिक्ट्स है और ट्वेंटी फर्स्ट जैन 1972 को इसको एस्टेब्लिश किया गया है। मतलब कौन सा कौन सा, त्रिपुरा और मेघालय दोनों इकट्ठा किया गया, ठीक है। इसके बाद आता है क्या, मणिपुर। मणिपुर है ना, तो मणिपुर के बारे में एक चीज़ याद रखना कि इंडिया में सबसे पहले राइट टू वोट के तहत या यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज के तहत अगर पूरे इंडिया में पहली बार कहीं पर वोटिंग हुई है तो मणिपुर में हुई है, 1949, है ना। पहली बार यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पे जब कहीं पर अगर वोटिंग हुई है तो कहाँ हुई है, मणिपुर में हुई है। कैपिटल क्या है इसकी, तो इसकी कैपिटल है इम्फाल, इम्फाल। इसका चीफ मिनिस्टर कौन है, देखो एन बीरेन सिंह, एन बीरेन सिंह, ठीक है। और ये एन ढूँढने की कोशिश मत करना क्योंकि इतना बड़ा है ना, ठीक है, बीरेन सिंह भूल जाओगे तो। तो एन बीरेन सिंह जो है मणिपुर के क्या है, चीफ मिनिस्टर है। अनुसुईया उइके यहाँ की क्या है, अनुसुईया उइके यहाँ की गवर्नर है। पंद्रह डिस्ट्रिक्ट है इसमें और एस्टेब्लिश इसको भी किया गया है कब, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1972। इसका मतलब त्रिपुरा, मेघालय और मणिपुर तीनों को 1972 में ट्वेंटी फर्स्ट जैन को क्या किया गया, एस्टेब्लिश किया, ठीक है। कोई दिक्कत, मतलब इसमें सबसे पुराना आसाम ही है, है ना, 1950 आसाम, ठीक है। मणिपुर वगैरह त्रिपुरा वगैरह पहले यूनियन टेरिटरीज थी, फिर बाद में इनको स्टेट बना दिया गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़, आगे बढ़ते हैं। नागालैंड, नागालैंड, ठीक है। तो नागालैंड या नागालैंड जो भी आप लोगों को बोलना है बोल सकते हो, नागालैंड है वैसे। नागालैंड कैपिटल क्या है, कोहिमा कैपिटल है, नेफ्यू रियो। तो अभी अभी इलेक्शंस करे थे हम लोगों ने, और मैंने आप लोगों को एक और चीज़ बताई थी इस टाइम पीरियड में, मैंने एक चीज़ बताई थी कि पहली बार नागालैंड के हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि एक फीमेल जो है वो मिनिस्टर बनी है। उस फीमेल का नाम बताओ आप लोग मुझे, क्योंकि मैंने पढ़ाया आप लोगों को, ठीक है। तो नेफ्यू रियो अभी अभी चीफ मिनिस्टर बने, अभी अभी जो इलेक्शन हुए थे उसमें। और गवर्नर कौन है यहाँ के, तो गवर्नर है यहाँ के ला गणेशन, ला गणेशन, ठीक है। और बारह डिस्ट्रिक्ट है। और कब बनाया गया है, तो नागालैंड को हमेशा याद रखना कि नागालैंड जो है इसको बनाया गया है कब, नागालैंड को बनाया गया है फर्स्ट दिसंबर 1963। जैसे ही इंडिया और चाइना का वॉर खत्म हुआ था उसके बाद नागालैंड बना दिया गया था, तो 1963 में बनाया गया, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में बता रहा है कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है, ईटानगर कैपिटल है इसकी, ईटानगर, ठीक है। पेमा खंडू, पेमा खंडू यहाँ के क्या है, चीफ मिनिस्टर है। के टी परनायक यहाँ के क्या है, गवर्नर है, के टी परनायक। और 25 डिस्ट्रिक्ट्स है इसमें टोटल, इन ऑल 25 डिस्ट्रिक्ट्स। और ट्वेंटियथ फेब 1987, ट्वेंटियथ फेब 1987 को ये एस्टेब्लिश हुआ था, क्या, अरुणाचल प्रदेश।
मिजोरम, मिजोरम के बारे में क्या कह रहा है देखो, तो मिजोरम की कैपिटल क्या है? आइजोल है ना, आइजोल कैपिटल है। मिजोरम के चीफ मिनिस्टर है जोरमथंगा, जोरमथंगा यहाँ के क्या है? चीफ मिनिस्टर है। और के हरि बाबू यहाँ के है गवर्नर, के हरि बाबू। टोटल 11 डिस्ट्रिक्ट्स है और ट्वेंटी फेब 1987 को ही ये बनाए, किसके साथ? किसके साथ? अरुणाचल प्रदेश के साथ। तो अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम को एक ही दिन बनाया गया है 1987, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, सिक्किम, सिक्किम क्या क्या कैपिटल है? गैंगटॉक कैपिटल है इसकी, है ना। क्या कैपिटल है इसकी? गैंगटॉक इसकी कैपिटल है। चीफ मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर इसके कौन है? तो चीफ मिनिस्टर इसके है प्रेम सिंह तमांग, है ना। तो प्रेम सिंह तमांग जो है वो सिक्किम के क्या है? चीफ मिनिस्टर है। आ, लक्ष्मण आचार्य जो है इसके गवर्नर है, लक्ष्मण आचार्य। टोटल इसमें 4 डिस्ट्रिक्ट्स है सिक्किम में, तो छोटा है, है ना, सबसे छोटा भाई है ये, है ना। तो सिक्किम प्रेम सिंह तमंग सबसे छोटा, 4 डिस्ट्रिक्ट है सिर्फ और सिर्फ। लक्ष्मण आचार्य यहाँ के गवर्नर है, गैंगटॉक इसकी कैपिटल है। Admission to the union on, तो इसमें पूरा लिखा नहीं है, तो 1972 है वैसे, 1972 में सिक्किम जो है वो इंडिया का पार्ट बना था, ठीक है। पहले ये अलग था इंडिया का और खुद इसने बोला कि मुझे इंडिया का पार्ट बनना है, फिर हम लोगों ने बना लिया, ठीक है। ये सीन था इसका। आगे समझ में, ठीक है। फैक्ट्स देखते हैं, कुछ कुछ फैक्ट्स देखते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। देखो क्या बोल रहा है, Sikkim is the smallest state of India by population. अगर पॉपुलेशन के हिसाब से देखा जाए तो सिक्किम सबसे छोटा है, अगर एरिया के हिसाब से देखा जाए तो गोवा सबसे छोटा है। आगे क्या बोल रहा है, Sikkim is the second smallest state of India by area, और अगर एरिया के हिसाब से देखा जाए तो सिक्किम सेकंड स्मॉलेस्ट भी है। Tripura is the third smallest state of India by area, ठीक है। तो एरिया के हिसाब से त्रिपुरा सबसे छोटा है, थर्ड नंबर पे, ठीक है। तो एरिया के हिसाब से सबसे छोटा है कौन सा? गोवा, फिर सिक्किम, फिर त्रिपुरा। मतलब नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में से दो जने हैं, सिक्किम है, सिक्किम ऐसे नॉर्थ सेवन सिस्टर्स में नहीं आता, लेकिन ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के साथ गिना जाता है इसको हमेशा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इंडिया की यूनियन टेरिटरीज के बारे में देखते हैं। तो इंडिया के पास कितनी यूनियन टेरिटरीज है? तो इंडिया के पास 8 यूनियन टेरिटरीज है, है ना। तो हमारे पास जम्मू एंड कश्मीर है, हमारे पास लद्दाख है, दिल्ली है, चंडीगढ़ है, दमन एंड दीव, दादरा एंड नागर हवेली एक ही हो गया, ठीक है। और हमारे पास पौंडीचेरी है, हमारे पास चंडीगढ़ है, और हमारे पास है क्या, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, और हमारे पास है लक्षद्वीप आइलैंड्स। तो टोटल 8 है, है ना। काउंटिंग में ऊपर नीचे होगी होगी। देखो क्या हो रहा है, Delhi, Andaman and Nicobar islands, Chandigarh, Daman and Diu, Dadra and Nagar Haveli, ये पूरा के पूरा एक ही है, ठीक है। लक्षद्वीप, पुडुचेरी, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख। तो 1 2 3 4 5 6 7 और 8। तो हमारे पास 8 यूनियन टेरिटरीज है, 8 यूनियन टेरिटरीज है और 28 स्टेट्स है, 28 स्टेट्स है, ठीक है। अब ये कहाँ कहाँ पे है तो उसके बारे में देखते हैं अपन। देखो क्या बोल रहा है, फैक्ट, फैक्ट देखते हैं पहले क्या क्या है। तो ये बोला कि Andaman and Nicobar islands are the largest union territory of India by area. तो क्या हो रहा है कि अंडमान और निकोबार आइलैंड जो है वो क्या है, लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, ठीक है। तो अगर बोल को, कोई पूछे कि इंडिया में अगर यूनियन टेरिटरीज की बात करा करी जाए तो एरिया में सबसे बड़ा यूनियन टेरिटरी कौन सा, तो एरिया में सबसे बड़ा यूनियन टेरिटरी है अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। Delhi is the largest union territory of India by population. अगर पॉपुलेशन की बात करें तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन यूनियन टेरिटरीज में किस में रहती है, दिल्ली में रहती है। लेकिन दिल्ली जो है यूनियन टेरिटरी तो है लेकिन विथ लेजिस्लेटिव असेंबली है, मतलब यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट बनती है, अंडमान एंड निकोबार में स्टेट गवर्नमेंट नहीं बनती है, ठीक है। Lakshadweep is the smallest union territory of India by area and population, ठीक है। और एरिया की बात कर लो या पॉपुलेशन की बात कर लो, लक्षद्वीप सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, सबसे छोटी। पॉपुलेशन के हिसाब से दिल्ली सबसे बड़ी, अंडमान एंड निकोबार क्या है, लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी इंडिया की, सबसे स्मॉलेस्ट लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप, ठीक है। चलो आगे देखो क्या बोल रहा है। State of Jammu and Kashmir was split into two union territories, Jammu and Kashmir and Ladakh on 31 October 2019। तो 31 अक्टूबर 2019 को क्या हुआ था, 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू एंड कश्मीर को, जम्मू एंड कश्मीर को डिवाइड कर दिया था और जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट था उसमें से दो यूनियन टेरिटरीज बनी, एक बना लद्दाख, ठीक है, और दूसरा बना जम्मू एंड कश्मीर। तो Jammu and Kashmir union territory जो है इसमें लेजिस्लेटिव असेंबली है, लेकिन लद्दाख में लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है। दूसरा क्या बोल रहा है, Daman and Diu was merged with Dadra and Nagar Haveli and the new union territory is called Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu with effect from 26 जनवरी 2020, ठीक है। तो दमन एंड दीव और दादरा एंड नगर हवेली जो थी दो अलग अलग यूनियन टेरिटरीज थी, इन दोनों को मर्ज कर दिया गया और अब बोला जाता है क्या, दमन एंड दीव, दादरा एंड नगर हवेली, और इन इनकी कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल दमन है, दमन, ठीक है। कब किया ऐसा, 26 जनवरी 1920 को। इंपॉर्टेंट फैक्ट है इंडिया का, ठीक है। आइए ज़रा देखते हैं इसके बारे में और क्या इन्फॉर्मेशन है हमारे पास, ठीक है। आइए ज़रा जल्दी जल्दी से देखते हैं पॉलिटिकल डिवीजन इंडिया का। तो दिल्ली हमारे पास है यूनियन टेरिटरी, कैपिटल क्या है इसकी, दिल्ली की कैपिटल न्यू दिल्ली है, ठीक है। क्या है सर, दिल्ली कैपिटल न्यू दिल्ली, हाँ ऐसा ही है। दिल्ली की कैपिटल क्या है, न्यू दिल्ली कैपिटल है, और न्यू दिल्ली हमारी जो है इंडिया की कैपिटल है। समझ में आ रहा नहीं आ रहा, ठीक है। तो दिल्ली कैपिटल क्या है, न्यू दिल्ली। चीफ मिनिस्टर कौन है यहाँ पे, तो चीफ मिनिस्टर यहाँ पे अरविंद केजरीवाल है सिंस 2014, है ना। और विनय कुमार सक्सेना, विनय कुमार सक्सेना जो है यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है। तो यूनियन टेरिटरी जितनी भी होती है, यूटीज जितनी भी होती है, यहाँ पर एलजी बनता है, एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनता है। क्यों?
गवर्नर क्यों नहीं बोला जाता? क्योंकि गवर्नर वो बंदा होता है जिसके अंडर में स्टेट होता है, ठीक है। और जो यूनियन टेरिटरीज होती है वो प्रेसिडेंट के अंडर में होती है, लेकिन प्रेसिडेंट डायरेक्टली आ नहीं सकता है यहाँ पर, रह नहीं सकता है, तो प्रेसिडेंट अपनी तरफ से एक बंदे को बिठा देता है यहाँ पर, जिसको अपन एलजी कहते हैं या लेफ्टिनेंट गवर्नर कहते हैं, ठीक है। तो अरविंद केजरीवाल है यहाँ पर, और अरविंद केजरीवाल तो चीफ मिनिस्टर है, लेकिन लेफ्टिनेंट गवर्नर या एलजी यहाँ पे कौन है? विनय कुमार सक्सेना है। टोटल ग्यारह डिस्ट्रिक्ट्स है, है ना, और 1956 में एस्टेब्लिश हुआ था 1956 में। मुझे बताओ कि जो दिल्ली है, दिल्ली, इसमें क्या शुरू से विधानसभा थी या विधानसभा बहुत बाद में स्टार्ट हुई, या सर शुरू से ही थी? नहीं, दस साल बाद स्टार्ट हुई है। तो कौन से ईयर में विधानसभा स्टार्ट हुई है, इलेक्शंस होने स्टार्ट हुए, स्टेट लेवल के इलेक्शंस कहाँ पर? दिल्ली में। तो ये आप लोग मुझे बताएंगे, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, सेकंड जम्मू एंड कश्मीर के बारे में बता रहा है कि जम्मू एंड कश्मीर की अगर कैपिटल देखें तो विंटर्स में इसकी कैपिटल क्या है? जम्मू होती है, और समर्स में इसकी कैपिटल है श्रीनगर, ठीक है। तो हम लोगों को श्रीनगर पता होता है, जम्मू के बारे में हम लोग भूल जाते हैं, जम्मू एक सिटी का नाम है, ठीक है। तो ये क्या बोला, जम्मू एंड कश्मीर की अगर बात करें तो जम्मू कैपिटल है इनकी कब? विंटर्स में, और श्रीनगर इनकी कैपिटल है समर्स में। आ, मनोज सिन्हा जो है यहाँ के क्या है, मनोज सिन्हा यहाँ के एलजी है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है। और 20 डिस्ट्रिक्ट है टोटल, 20 डिस्ट्रिक्ट है। और कब बना है ये तो हमें पता ही है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। लद्दाख भी सेम डेट पे और जम्मू एंड कश्मीर भी सेम डेट पे बना है। फिर तीसरा क्या है, तीसरा हमारे पास लद्दाख है। लद्दाख की कैपिटल लेह है, लेह है ना, और बी डी मिश्रा यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है। और टोटल दो डिस्ट्रिक्ट है इसमें, टोटल दो डिस्ट्रिक्ट है, और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को ही ये भी बना है। चौथा क्या बोल रहा है, चंडीगढ़। चंडीगढ़ के बारे में क्या बता रहा है, चंडीगढ़ की कैपिटल क्या है, चंडीगढ़ ही है। तो चंडीगढ़ एक सिटी है, ठीक है। तो चंडीगढ़ की कैपिटल चंडीगढ़ ही है, प्लान सिटी है, अच्छी सिटी है, कैपिटल है हरियाणा और पंजाब दोनों की, है ना। देखो क्या बोल रहा है, बनवारी लाल पुरोहित जो है वो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर है। बनवारी लाल पुरोहित जो है यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर है। कितने डिस्ट्रिक्ट है इसमें? आ, एक ही डिस्ट्रिक्ट है, चंडीगढ़ डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। और बनवारी लाल पुरोहित क्या हम लोगों ने आ, एक बार पहले ही पढ़ा है क्या, पंजाब के चीफ, पंजाब के गवर्नर भी है क्या ये, ठीक है। तो देख लेना एक बार, ठीक है। फिर मेरे से क्वेश्चन पूछना कि सर सेम सेम क्यों है, अगर सेम है तो, अगर नहीं है तो पूछ लेना कि सर फिर कौन है ये एडमिनिस्ट्रेटर, क्या होता है, फिर बताऊंगा, ठीक है। तो बनवारी लाल पुरोहित जो है ये यहाँ के क्या है, एडमिनिस्ट्रेटर है। एक ही डिस्ट्रिक्ट है इसमें, और फर्स्ट नवंबर 1966 को बनाया क्या ये, तो हरियाणा, पंजाब और चंडीगढ़ तीनों के तीनों फर्स्ट नवंबर 1966 को बने, ठीक है। बनवारी लाल पुरोहित का नाम याद रखना। आगे चलते हैं, आगे देखो क्या है हमारे पास। नेक्स्ट क्या बोल रहा है ये, दादरा एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव के बारे में बता रहा है। और इसकी कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल है दमन। और यहाँ गवर्नर कौन है यहाँ का, तो यहाँ का है प्रफुल्ल पटेल, श्री प्रफुल्ल पटेल जो है यहाँ के गवर्नर है, ठीक है। तो प्रफुल्ल पटेल कहीं और के भी गवर्नर थे क्या, मुझे बताना जरूर कमेंट सेक्शन में, ठीक है। कितने डिस्ट्रिक्ट है यहाँ के, तीन डिस्ट्रिक्ट है और 26 जनवरी 2020 में बनाई है, 26 जनवरी 2020 है ना। तो 26 जनवरी 2020 को हम लोग अभी पढ़ के आए थे कि दादरा एंड नगर हवेली और दमन और दीव को हम लोगों ने मर्ज कर दिया था, मर्ज, ठीक है। आगे तो क्या बोल रहा है, पुडुचेरी। पुडुचेरी को अपन पौंडीचेरी भी बोलते हैं क्या, पौंडीचेरी। तो पौंडीचेरी के भी क्या है, पौंडीचेरी के चार पार्ट्स है, पता है तुम्हें, अभी आगे बताऊंगा। पौंडीचेरी के कितने पार्ट्स है, चार पार्ट्स है। देखो क्या बोल रहा है ये, कैपिटल क्या है इसकी, तो पुडुचेरी कैपिटल पुडुचेरी ही है और इसको पौंडीचेरी बोला जाता है। और तमिलिसाई सुंदरराजन यहाँ की एलजी है, ठीक है। यहाँ की लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, तमिलिसाई सुंदरराजन। तो क्या तमिलिसाई सुंदरराजन कहीं और की भी आ, वो थी क्या, गवर्नर थी क्या, ज़रा चेक करके बताना मुझे। कितने डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर, चार डिस्ट्रिक्ट है और फर्स्ट नवंबर 1954 को इसको एस्टेब्लिश किया गया। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स, तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स सबसे बड़ा यूनियन टेरिटरी है, बिल्कुल सबसे बड़ा यूनियन टेरिटरी है, टेरिटरी है। सबसे छोटा लक्षद्वीप है, पॉपुलेशन में सबसे बड़ा दिल्ली है, ठीक है। पोर्ट ब्लेयर कैपिटल है अंडमान एंड निकोबार के, ठीक है। एडमिरल डी के जोशी, डी के जोशी यहाँ के क्या है, डी के जोशी यहाँ के एलजी है। तीन यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स है और फर्स्ट नवंबर 1956 को ये बना है, फर्स्ट नवंबर 1956 को स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट के थ्रू बना होगा, ठीक है। फिर आता है लक्षद्वीप, लास्ट यूनियन टेरिटरी हमारा, जिसकी कैपिटल है कवरत्ती, कवरत्ती। और श्री प्रफुल्ल पटेल, फिर से आ गया श्री प्रफुल्ल पटेल, ये देखो इधर भी, इधर भी श्री प्रफुल्ल पटेल क्या है, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर है, एक ही डिस्ट्रिक्ट है और फर्स्ट नवंबर 1956 को लक्षद्वीप भी बना है। आया कि नहीं आया समझ में? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है, पेपर में आएगा तो कर लेंगे, ठीक है। अच्छा अब देखो ये क्या हो रहा है, union territory of Puducherry consist of four separate districts, ठीक है। तो पौंडीचेरी या पुडुचेरी जो है इसके चार अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स है और ये चारों डिस्ट्रिक्ट्स इतने दूर दूर है ना कि तुम लोग हैरत में पड़ जाओगे कि सर इसको बना कैसे दिया, तो ऐसे ही बना दिया, ऐसे ही करते हैं, ठीक है। देखो कैसे, देखो पौंडीचेरी, कराईकल, यानम और माहे। तो पौंडीचेरी, पौंडीचेरी जो है इसके कितने हैं, इसके चार अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स है और इकट्ठा नहीं है, चार अलग अलग कोने में है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? देखो क्या बोल रहा है ये, union territory of Puducherry consist of four separate districts, एक है पौंडीचेरी, एक है कराईकल, एक है यानम और एक है माहे। देखो कैसे, ये रहा, ये है यानम, देखो कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में, ठीक है।
एक है इसकी क्या, पुडुचेरी या पौंडीचेरी जिसको कहते हैं, एक है माहे और एक है कराईकल। तो ये चारों के चारों डिस्ट्रिक्ट्स मिलकर बनता है क्या, पौंडीचेरी या पुदुचेरी। पुदुचेरी समझ में आ रहा नहीं आ रहा? ठीक है, तो चार डिस्ट्रिक्ट्स है किसके, पौंडीचेरी के। कौन से कौन से, यानम, कराईकल, यानम और पुदुचेरी। ठीक है, या पौंडीचेरी। अरे आ रहा है कि नहीं आ रहा समझ, कोई दिक्कत है क्या? पता था क्या ये अभी तक? नहीं पता था। फैक्ट्स, फैक्ट्स देखते हैं, खत्म होने वाला, खत्म होने वाला, फैक्ट्स देखते हैं। Out of 28 states and 8 union territories, only six states have bicameral legislatures. Out of 28 states and 8 union territories, 28 state और 8 यूनियन टेरिटरीज में only 6 states have bicameral legislature. Bicameral legislature क्या होता है? आ, बता रखा है क्या इसमें? देखो मैं बता देता हूँ। जैसे पार्लियामेंट होता है ना पूरे इंडिया में एक पार्लियामेंट, ऐसे ही हर स्टेट में, हर स्टेट में विधानसभा होता है। हर स्टेट में क्या होता है? विधानसभा, जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं क्या, लेजिस्लेटिव असेंबली, लेजिस्लेटिव असेंबली। लेकिन ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली है ना, ये लोकसभा की तरह होती है। फिर राज्यसभा की तरह क्या होता है, तो स्टेट में एक और चीज़ होती है जिसको अपन कहते हैं क्या, विधान परिषद। विधान परिषद। और विधान परिषद जो है इसको हिंदी में, सॉरी इसको इंग्लिश में बोला जाता है क्या, लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेटिव काउंसिल। और ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है ये पूरे के पूरे इंडिया में नहीं है, सारे स्टेट्स में नहीं है ये। तो ये कितने स्टेट्स में, तो ये सिर्फ और सिर्फ छः स्टेट्स में। आइए देखते हो छः स्टेट्स कौन से कौन से। तो ये क्या बोल रहा है, बाइकैमरल लेजिस्लेचर। बाइकैमरल का मतलब क्या, बाइकैमरल का मतलब दो, जैसे दो हाउस हो गए ना, एक विधानसभा हो गया और विधान परिषद हो गया, विधानसभा और विधान परिषद, विधानसभा और विधान परिषद हो गया। ठीक है, आप ध्यान सुनो जो मैं बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। क्या, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं पूछूं कि पार्लियामेंट, पार्लियामेंट ये यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है या बाइकैमरल लेजिस्लेचर है, तो पार्लियामेंट के तो दो हाउस है, एक है लोकसभा, दूसरा है राज्यसभा। तो ये क्या है, ये है बाइकैमरल लेजिस्लेचर। क्या है, बाइकैमरल। लेकिन अगर मैं तुम्हें पूछूं क्या कि किसमें, आंध्र प्रदेश यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है या बाइकैमरल लेजिस्लेचर है, तो तुम लोग बोलोगे कि सर आंध्र प्रदेश जो है एक स्टेट है और स्टेट में विधानसभा और विधान परिषद होते हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश में सिर्फ और सिर्फ क्या है, विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है। तो अगर सिर्फ विधानसभा है तो ये क्या है? यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है। अरे आ रहा है कि नहीं आ समझ में? एक हाउस हो तो यूनिकैमरल, दो हाउस हो तो बाइकैमरल, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है? बाइकैमरल लेजिस्लेचर मतलब टू हाउसेस ऑफ लेजिस्लेचर, दो हाउसेस हो, विधानसभा या लेजिस्लेटिव असेंबली या विधान परिषद और लेजिस्लेटिव काउंसिल। देखो क्या बता रहा है, कौन से ऐसे स्टेट्स है जिसमें दो चीजें हैं, जिसमें विधान, विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे मैंने उल्टा लिख दिया क्या? आंध्र प्रदेश को छोड़ो, किसी और को उठाते हैं अपन, कोई भी उठा लो, तेलंगाना उठा लो, तेलंगाना नहीं, कौन सा उठाएंगे, नींद चढ़ गई है दिमाग पे। आ, कौन सा उठाएंगे? गुजरात उठा लो, गुजरात, ठीक है। तो गुजरात क्या है? विधानसभा है सिर्फ इसमें और यूनिक कैमरा लेजिस्लेचर है। तो आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश, ये सारे के सारे स्टेट्स ऐसे हैं जिसमें, जिसमें क्या है, छः, छः, ये छह स्टेट्स ऐसे जिसमें क्या है, यूनिकैमरल लेजिस्लेचर, बाइकैमरल लेजिस्लेचर है। मतलब क्या? मतलब इसमें विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, ठीक है। आगे देखो कुछ बता रहा है क्या, आइलैंड के ग्रुप्स बता रहा है। तो आइलैंड्स हमारे पास कितने हैं? दो बड़े बड़े आइलैंड्स हैं। एक है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स हमारे पास, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स जो कि कहाँ पर है? बे ऑफ बंगाल में। और दूसरा हमारे पास है क्या? दूसरा हमारे पास है लक्षद्वीप एंड मिनिकोय आइलैंड्स, ठीक है। तो Minicoy last point of India भी बोला जाता है इसको, है ना। वैसे तो इंदिरा पॉइंट है, लेकिन मिनिकोय जो है वो लक्षद्वीप के नीचे पड़ता है, ठीक है। और ये दोनों के दोनों कहाँ पर पड़ते हैं? अरेबियन सी में पड़ते हैं, ठीक है। और कुछ बचा है क्या? कुछ नहीं बचा। एक बार ज़रा एक चीज़ मुझे खटक रही है जब से क्लास स्टार्ट हुई कि कन्याकुमारी कहाँ है, तमिलनाडु में है या केरला में, एक बार चेक कर लेते हैं, है ना, कन्फ्यूजन हो जाती है। जहाँ तक मुझे लग रहा है कि तो के, केरला में होना चाहिए, लेकिन इसमें तमिलनाडु लिखा हुआ था तो इसलिए चेक कर लेते हैं, है ना। कन्याकुमारी, वेयर इज कन्याकुमारी? ठीक है, एक सेकंड देखते हैं। कन्याकुमारी तमिलनाडु में है, ठीक है। तो मेरी गलती थी वो, उसको ठीक कर लेना। तमिलनाडु कहाँ पर है? आ, कन्याकुमारी जो है, अरे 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 अरे, खैर कोई बात नहीं, मैंने तुम्हें बता दिया कन्याकुमारी कहाँ पर है, तमिलनाडु में है, ठीक है। उसको ठीक कर लेना, मैंने गलत किया उसको। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, एक और इम्पोर्टेंट चीज़, हम लोगों का प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हुआ है, है ना। आ, एक सेकेंड यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। अपना कौन सा बैच स्टार्ट हुआ है? अपना एक बैच स्टार्ट हुआ है जिसका नाम है प्रतिज्ञा बैच, प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हुआ है अपना। और ये जो प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हुआ है इसमें इसमें पांच क्लासेस हो चुकी है और बहुत सारी क्लासेस होनी बाकी है, ठीक है। और प्रतिज्ञा बैच में लगातार लगातार बहुत अच्छे से पढ़ाई हो रही है। अगर अभी तक आप लोगों ने पढ़ाई नहीं करी है CUET की तो ये आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी, ठीक है। और आप लोगों को ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए। और आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को प्रतिज्ञा बैच में एनरोल करने के लिए, CUET के लिए प्रतिज्ञा बैच में एनरोल करने के लिए, प्रतिज्ञा बैच क्यों लेना चाहिए? क्योंकि इसमें पढ़ाई अच्छी हो रही है, क्योंकि ये एग्जाम तक चलने वाला है, क्योंकि ये क्या करेगा, एक डायरेक्शन में, होलिस्टिक वे में आपकी पढ़ाई करवाने वाला है और आपका एग्जाम क्लियर करवाने वाला है, ठीक है। तो टीचर्स पूरे पूरे लगे हुए हैं इसमें, ठीक है। तो आप लोग भी लग जाओ अच्छे से, ठीक है। बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, जो अभी तक जिसको लग रहा है कि उसकी बहुत अच्छी तैयारी है तो उसको तो ज़रूरत नहीं है लेने की, लेकिन जिसको अगर थोड़ा सा भी डामाडोल लग रहा है कि सर बीस लाख बच्चे बैठ रहे हैं, उसमें से हमारा होगा कि नहीं होगा, ये सोच रहे हैं, ठीक है, तो भैया क्या इसको ले लो, रिस्क मत लो, ठीक है। और प्रतिज्ञा बैच में एनरोल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ये वाला कोड इस्तेमाल करना है। और इस कोड का नाम क्या है, वाई सेवन फोर टू। क्या कोड है? वाई सेवन फोर टू। और वाई सेवन फोर टू जो है इसको ऐसे नहीं लिखना है, बल्कि इसको ऐसे लिखना है। जैसे ये कोड डालोगे आपको मिलेगा कितना, ट्वेंटी वन परसेंट का बम्पर डिस्काउंट। कैसे, कितना डिस्काउंट? ट्वेंटी वन परसेंट का बम्पर डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। कैसे करना है, कैसे करना है ये बता देते हैं। देखो अपने को क्या करना है, गूगल पे जाना है। जैसे गूगल पे जाएंगे अपन <clears throat> वैसे ही क्या करना है, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन खोलना है, ठीक है। है अरे तेरी, अरे तेरी, खैर लगता है ये नया है। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन खुल रहा है क्या इसमें? चलो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन खुल रहा है। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन खुलते ही अपने को क्या करना है, यहाँ पे जाना है, है ना। और ऑल कोर्सेज का ऑप्शन आएगा, ऑल कोर्सेज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही ऑल कोर्सेज के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम। इधर आप लोगों को CUET दिखेगा, CUET के ऊपर क्लिक करना है, बहुत सारी चीज़ें दिखेगी। मेन चीज़ क्या है, साइंस स्टूडेंट हो तो साइंस पे जाओ, आर्ट्स स्टूडेंट हो तो आर्ट्स पे चले जाओ, Commerce स्टूडेंट है तो Commerce पे चले जाओ। मान लो कि आप क्या है, मान लो कि आप आर्ट्स स्टूडेंट हो तो आर्ट्स के ऊपर क्लिक करो। आर्ट्स के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखेंगे दो खतरनाक बैच। एक है ये वाला, कौन सा, प्रतिज्ञा बैच, ये भी प्रतिज्ञा बैच, प्रतिज्ञा ही लेना है हम लोगों को, है ना। तो प्रतिज्ञा में से कौन सा बैच ले, अगर आपको लगता है कि आपको English हिंदी अच्छे से आती है और जनरल टेस्ट की आपकी तैयारी अच्छे से, तो ये वाला बैच ले लेना। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स पढ़ लेना सिर्फ। अगर लगता है कि नहीं सर हमारी जो है जीटी English हिंदी भी ठीक नहीं है, तो ये वाला बैच ले लेना जिसका नाम है क्या प्रतिज्ञा, मतलब प्रतिज्ञा ही है दोनों, लेकिन इसमें English, Hindi, history, polity, geography and economics, economics और जनरल टेस्ट सब कुछ करवाया जाएगा। तो इसमें क्या करना है अपने को, कुछ नहीं करना, जाना है प्रतिज्ञा बैच में, ठीक है। सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी प्रतिज्ञा बैच के बारे में कि कौन पढ़ा रहा है, कैसा पढ़ा रहा है, किधर पढ़ा रहा है, ठीक है। और सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास आती रहेगी, ठीक है। और दूसरी तरफ क्या है, आपको क्या करना है, इसमें जाकर, इसमें जाकर बस बाय नाउ करना है, है ना। जैसे ही बाय नाउ करोगे आप लोग तो वैसे ही आपके पास आ जाएगा क्या, ओरिजिनल प्राइस 2499 है। तो यहाँ पर जाइए और यहाँ पर आप लोग डालिए क्या, वाई सेवन फोर टू। जैसे वाई सेवन फोर टू डाल देंगे तो आपके पास पाँच सौ रुपये बच जाएंगे और 1999 में ये वाला आपके पास आ जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ कि आज वाला लेक्चर जो है आप लोगों को बहुत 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 पसंद आया होगा। तो पसंद आया है तो इस लेक्चर को लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए। तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।